गुलाब के प्लांट में मैंने एक आज ऐसी चीज़ देखी जिससे मैं मजबूर हो गई आपके साथ शेयर करने के लिए कि आखिर ऐसा क्यों हुआ। अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel Shabnoor Ali. जैसा कि सभी गार्डनर्स की आदत होती है कि वो अपने प्लांट्स को टाइम टू टाइम चेक करते रहते हैं कि किस प्लांट को कब प्रूनिंग की ज़रूरत है, खाद कब चाहिए, पानी कब कितना देना है या फिर किस जगह पर रखना है। जैसे कि ये गुलाब का एक प्लांट है, मैं आपको काफ़ी दो तीन वैरायटी दिखाऊंगी और जिसमें कि सेम चीज़ है, लेकिन जो टेंशन में बता रही हूँ वही एक अलग है। देखिए ये है मिनिएचर बटन rose, इसके छोटे छोटे साइज़ हैं और कितना खूबसूरत कलर भी है। तो इसका क्या है कि ये जो पॉट है इसमें सिर्फ एक ही जगह से सारी ब्रांचेज आ रही हैं, ज़मीन से तो कोई नहीं आ रही, मतलब मिट्टी से कोई ब्रांच ऊपर की तरफ नहीं आ रही है। तो ये स्किप मत कीजिएगा, ध्यान से सुनिएगा। और इन ब्रांचेस में देखिए पांच पत्तियां हैं, हर टॉप पर देखिए पांच पत्तियां हैं, तो इसी टॉप पर तो कली बनती है। और यही सभी कहते हैं, ज़्यादातर सभी यही कहते हैं कि सात पत्ती वाला जो टहनी होती है जिसमें सात पत्तियां होती हैं उसमें बड नहीं बनती, कलियां नहीं बनती हैं। और अब ये हमारे हैं देसी rose, तो इसकी सूखी सूखी पत्तियां हम हटा देते हैं। इस पर भी आप देखिए फाइव लीव्स हैं, हर टॉप पर फाइव लीव्स हैं और उस पर एक कली भी बनी है। और ये है पिंक, जो कि जंगली होता ही नहीं, पूरा जंगली ही की तरह बढ़ता है। इसकी पूरी टहनियाँ लंबी लंबी जाती, ये भी एक गांठ से निकली है, बॉटम से कोई नहीं निकली। अब ये कली, ये कटिंग से मैंने लगाई हुई थी, तो इसमें अभी कलियाँ तो नहीं बनी हुई हैं, लेकिन लीव्स तो फाइव ही हैं। चेक करिए आप, ये देखिए देसी rose है, इस वजह से इसमें फाइव है, ये मैं मानती हूँ। तो सात होती तो वो जंगली कहलाती, पर इसमें सात नहीं होती हैं। अब हम आपको ये दिखाएंगे हाइब्रिड, ये है chinees rose। तो यही वो जगह है जहाँ मैं देखकर बहुत कंफ्यूज हूँ। आप देख रहे हैं ना, सेवन लीव्स हैं और कली भी बन रही है। दूसरी ब्रांच में दिखाऊं, ये देखिए सात पत्तियां हैं, कली उस पर बननी थी, फूल भी खिले थे जो मैंने प्रून कर दिए। अब वहाँ पर न्यू शूट्स आ रहे हैं, लेकिन सेवन लीव्स हैं। इसके बाद अब आप ये देखिए, यहाँ पर भी सात पत्ती, और ये टहनी आप देखिए ग्राफ्टिंग एरिया से ऊपर है, यानी मेन ब्रांच पर है जिसमें अभी तक फूल खिलते रहे हैं।
लेकिन इस टहनी को देखिए जो कि ज़मीन से आई है मतलब मिट्टी के अंदर से आई है, इसी को हम जंगली टहनी कहते हैं। और अगर सात पत्तियाँ हों तो ऐसा सभी कहते हैं, मैं भी अभी तक यही मानती थी कि इसमें फ्लावरिंग नहीं होती है, क्योंकि इसमें सेवन लीव्स हैं और सभी लीव्स सेवन हैं, पर ऊपर जाते जाते ये पांच पत्ती हो गई, नीचे सेवन है, ऊपर पांच पत्ती हो गई। और बिल्कुल टॉप पर देखिए कली बन रही है। मैं इसको कट करने वाली थी पर थोड़ा सा टाइम लेट हो गया, जंगली समझकर उसको कट करने वाली थी, लेकिन फिर बाद में मैंने उस पर कली बनती देखी। अब इस पर जो कि नीचे वाली न्यू शूट आ रही, कली बनती है कि नहीं बनती है, मैं कट करूं या ना करूं उसको, यही कंफ्यूजिंग है। तो आपने देखा कि सात पत्तियां थी उसी ब्रांच पर, जंगली ब्रांच पर, वो भी मिट्टी से आई है, उस पर कली बन रही है। तो अब आप ही बताइए कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि क्या जिस ब्रांच पर सात पत्ती होती है और वो ज़मीन से आती है उसमें फ्लावरिंग होती है या नहीं होती है। ये कन्फ्यूज़न मेरा ज़रूर आप क्लियर कीजिएगा। और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अच्छे अच्छे से कमेंट भी कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। और ये देखिए फ्लावरिंग कितनी प्यारी सी है कनेर की।